कक्षा नवीं के प्रिय छात्रों, मैं महेश्वर राव हूँ। आज हम खुशी खुशी से पद्य भाग में से श्री अरुण कमल जी से रचित खुशबू रचते हैं हाथ पर चर्चा करेंगे। इस कविता में कवि ने समाज के शोषण व्यवस्था पर आक्रोश प्रकट किया है। इस कविता में श्रमिक व कारीगरों की दुर्दशा का मार्मिक चित्रण किया गया है। ये कारीगर अपने श्रमजल से दूसरों की सहायता करते हैं और समाज में अच्छाई फैलाते हैं, लेकिन ये खुद दुर्दशा में हीन जीवन बिताते हैं। इस विषय को कवि ने सुंदर ढंग से वर्णन किया। चलिए अब हम पाठ से अपेक्षित लक्ष्य देखेंगे। पाठ से अपेक्षित लक्ष्य पहला, सामाजिक विषमताओं पर चर्चा कर सकेंगे। दूसरा, गरीबों की दुर्दशा अवगत कर सकेंगे। शोषण मूल्य व्यवस्था पर अपने वाणी दे सकेंगे। तीसरा, मानवीय समाज के निर्माण में अपने कर्तव्यों को निभा कर सकेंगे। चौथा, मानवीय व्यवस्था का निर्माण करने की आवश्यकता समझ सकेंगे। प्यारे बच्चों, अब हम पाठ में जानने वाले अंश देखेंगे। पाठ में जानने वाले अंश। पहला, कवि श्री अरुण कमल जी का जीवन परिचय। दूसरा, कविता का भावार्थ। तीसरा, प्रश्न अभ्यास। चौथा, योग्यता विस्तार। पांचवा, शब्दार्थ और टिप्पणियाँ। बच्चों, अब हम कवि श्री अरुण कमल जी का जीवन परिचय संक्षिप्त रूप में प्राप्त करेंगे। कवि श्री अरुण कमल जी का जीवन परिचय। कवि का नाम श्री अरुण कमल। जन्म सन 15 फरवरी उन्नीस सौ चौवन। जन्म स्थान बिहार के रोहतास जिला के नासरीगंज गांव में। पुरस्कार साहित्य अकादमी पुरस्कार नए इलाके में काव्य संग्रह पर। प्रमुख रचनाएं अपनी केवल धार, सबूत, पुतली में संसार, नए इलाके में। प्रिय छात्रों, अब हम खुशबू रचते हैं हाथ कविता के पहले आठ पंक्तियां पढ़ेंगे।
खुशबू रचते हैं हाथ। कई गलियों के बीच, कई नालों के पार, कूड़े करकट के ढेरों के बाद, बदबू से फटते जाते इस टोले के अंदर। खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। प्रिय छात्रों, अब हम खुशबू रचते हैं हाथ कविता के अगले आठ पंक्तियाँ पढ़ेंगे। उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, जूही की डाल से खुशबूदार हाथ, गंदे कटे पिटे हाथ, जख्म से फटे हुए हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। प्रिय छात्रों, अब हम खुशबू रचते हैं हाथ कविता के अगले आठ पंक्तियाँ पढ़ेंगे। यही इस गली में बनती है मुल्क की मशहूर अगरबत्तियाँ। इन्हीं गंदे मोहल्लों के गंदे लोग बनाते हैं केवड़ा, गुलाब, खस और रातरानी अगरबत्तियाँ। दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचते रहते हैं हाथ। खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। छात्रों, अब हम इस कविता के नए और कठिन शब्दार्थ समझेंगे। नालों, घरों और सड़कों के किनारे गंदे पानी के बहाव के लिए बनाया गया रास्ता। चित्र देखकर इस शब्द का अर्थ समझिए बच्चों। अगला शब्द देखेंगे। कूड़ा करकट, इस शब्द का अर्थ है रद्दी, कचरा। चित्र देखकर इस शब्द का अर्थ समझिए बच्चों। अगला शब्द देखेंगे। टोले शब्द का अर्थ है छोटी बस्ती। कविता में बदबू से फटते जाते इस टोले के अंदर बताया गया है। चित्र देखकर अर्थ समझने का प्रयास कीजिए। अगला शब्द देखेंगे। जख्म, घाव, चोट। कविता में जख्म से फटे हुए हाथ बताया है। चित्र देखकर समझिए बच्चों। अगला शब्द देखेंगे। मुल्क शब्द का अर्थ है देश। यहाँ कई देशों के चित्र हैं, ध्यान से देखकर अर्थ समझिए। अगला शब्द देखेंगे।
केवड़ा शब्द का अर्थ है एक छोटा वृक्ष जिसके फूल अपने सुगंध के लिए प्रसिद्ध है। चित्र ध्यान से देखकर अर्थ समझिए। अगला शब्द देखेंगे। खस शब्द का अर्थ है पोस्ता। चित्र ध्यान से देखकर अर्थ समझिए। अंग्रेजी में पपी सीड्स कहते हैं। अगला शब्द देखेंगे। रात रानी शब्द का अर्थ है एक सुगंधित फूल है जो रात में सुगंध फैलाते हैं। चित्र देखकर अर्थ समझने का प्रयास कीजिए। अगला शब्द देखेंगे। मशहूर शब्द का अर्थ है प्रसिद्ध, फेमस। चारमीनार हैदराबाद का मशहूर इमारत है। अब हम कविता का उद्देश्य समझेंगे। हमारे आसपास सुगंध फैलाने वाले चीजें कई होती है। उनमें हर दिन हम सुबह ही उपयोग करते हैं अगरबत्तियां। लेकिन ये अगरबत्तियां बनती कहाँ? यही विषय का वर्णन इस कविता में कवि श्री अरुण कमल जी ने की। जो हाथ हमारे लिए खुशबू रचते हैं, यानी खुशबू बना रहे हैं, उनके हाल का वर्णन इस कविता में हृदय स्पर्शी ढंग में वर्णन किया। चलिए इस कविता की पंक्तियां पढ़कर अर्थ समझेंगे। खुशबू रचते हैं हाथ, कई गलियों के बीच, कई नालों के पार, कूड़े करकट के ढेरों के बाद, बदबू से फटते जाते इस टोले के अंदर, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। इन पंक्तियों में जहाँ खुशबू रची जा रही है वहाँ का परिदृश्य कवि बता रहे हैं। जिस प्रकार कमल कीचड़ में ही खिलते हैं, उसी प्रकार वातावरण को सुगंधित कर देने वाले अगरबत्तियां गंदी झोंपड़ियों व मोहल्लों में बनती है। कवि कहते हैं कि सुगंधित अगरबत्तियां बनाने वाले लोग गंदी गलियों के बीच, कई नालों के पार, कूड़े करकट व गंदगी ढेरों के पास रहते हैं। बदबू के कारण नाक फटता है। अपने हाथों से खुशबू संसार को देने वाले लोग यही बदबू में अपना जीवन बिता रहे हैं। प्रिय छात्रों, अब हम खुशबू रचते हैं हाथ कविता के अगले आठ पंक्तियां पढ़कर अर्थ समझेंगे।
उभरी नसों वाले हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, जूही की डाल से खुशबूदार हाथ, गंदे कटे फिटे हाथ, जख्म से फटे हुए हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। कवि कहते हैं कि अगरबत्तियां बनाने वालों में हर आयु के लोग हैं। उनमें बूढ़ों के हाथ के नशे काम करते करते उभर गए हैं, उनके नाखून घिस गए हैं। पीपल के पत्तों के समान कोमल हाथ वाले बच्चे हैं। जूही की शाखा के समान खुशबूदार वाली नवयुवतियां भी है। कुछ मजदूर अपने गंदे व कटे हाथों से काम करते हैं। कुछ के हाथ काम करते करते घाव हो गए हैं। ये सब बदबूदार वातावरण में रहते हुए दुनिया को खुशबूदार अगरबत्तियां से महका रहे हैं। प्रिय छात्रों, अब हम खुशबू रचते हैं हाथ कविता के आखिरी आठ पंक्तियां पढ़कर अर्थ समझेंगे। यही इस गली में बनती है मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां। इन्हीं गंदे मोहल्लों के गंदे लोग बनाते हैं केवड़ा, गुलाब, खस और रात रानी अगरबत्तियां। दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचते रहते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। कवि कहते हैं कि कैसा दौर्भाग्य है, बदबूदार गलियों में देश भर में बिकने वाले प्रसिद्ध अगरबत्तियां बनती हैं। गंदे मोहल्लों में गंदे वातावरण में रहने वाले ये लोग देश भर के महकदार अगरबत्तियां बना रहे हैं, जिनमें केवड़ा, गुलाब, रसरानी जैसे खुशबूदार पदार्थों का समावेश होती है। वे अपने हाथों से सुगंधित अगरबत्तियों से सुगंधित समाज का निर्माण करते हैं। इस कविता में कवि मजदूरों की दशा समझा रहे हैं। हमें उनकी दशा सुधारने की बात सोचनी चाहिए। हमें मजदूर वर्गों के लिए कार्य करना चाहिए। यही इस कविता का संदेश है। बच्चों, हम अब तक खुशबू रचते हैं हाथ कविता का सार समझ चुके हैं। अब हम प्रश्न अभ्यास के अंतर्गत दिए गए प्रश्न पढ़कर उत्तर देने का प्रयास करेंगे।
खुशबू रचने वाले हाथ कैसी परिस्थितियों में तथा कहाँ कहाँ रहते हैं? सोचिए। खुशबू रचने वाले हाथ दुर्भर और हीन स्थिति में जीवन यापन करते हैं। उनके घर कूड़े करकट, बदबू से भरे गंदे नालों के पास तंग गलियों में हैं। वहाँ की बदबू से नाक फट जाता है। ऐसी दुर्भर स्थिति में खुशबू रचने वाले हाथ रहते हैं। अब अगला प्रश्न पढ़कर उत्तर देने का प्रयास करेंगे। कविता में कितने तरह के हाथों की चर्चा हुई? जवाब, उभरी नसों वाले हाथ, पीपल के नए पत्ते जैसे कोमल हाथ, गंदे कटे पिटे हाथ, घिसे नाखूनों वाले हाथ, जख्म से फटे हाथ, जूही की शाखा जैसे खुशबूदार हाथ हैं। अगला प्रश्न पढ़कर उत्तर देने का प्रयास करेंगे। कवि ने यह क्यों कहा कि खुशबू रचते हैं हाथ? जवाब, अगरबत्तियाँ बनाकर खुशबू देने वाले मजदूर बदबू में रहकर दुनिया को खुशबू बिखर रहे हैं, इसलिए कवि ने कहा कि खुशबू रचते हैं हाथ। अगला प्रश्न पढ़कर उत्तर देने का प्रयास करेंगे। जहाँ अगरबत्तियाँ बनती है वहाँ का माहौल कैसा है? जवाब, जहाँ अगरबत्तियाँ बनती है वहाँ का माहौल बड़ा ही गंदगी से भरा और प्रदूषित है। वहाँ की बदबू से नाक और सिर फट जाते हैं। अगला प्रश्न पढ़कर उत्तर देने का प्रयास करेंगे। इस कविता को लिखने का मुख्य उद्देश्य क्या है? जवाब, इस कविता को लिखने का मुख्य उद्देश्य है कि समाज के मजदूर वर्ग की दयनीय दशा समझाना और सुधारने के लिए प्रयास करना। छात्रों, अब हम व्याख्या कीजिए अंतर्गत पूछे गए प्रश्न पढ़कर उत्तर देने का प्रयास करेंगे। पीपल के पत्ते से नए नए हाथ, जूही की डाल से खुशबूदार हाथ। इन पंक्तियों का भाव क्या है? अगरबत्तियाँ बनाने में पीपल के नए पत्ते जैसे कोमल हाथ वाले बच्चे हैं और जूही की डाल के समान सुंदर हाथ वाली नवयुवतियाँ भी हैं। वे गरीबी के कारण अत्यंत श्रम करने के लिए मजबूर हैं। इन पंक्तियों का भाव यही है। अगला प्रश्न पढ़कर उत्तर देने का प्रयास करेंगे।
दुनिया की सारी गंदगी के बीच दुनिया की सारी खुशबू रचते रहते हैं हाथ। इन पंक्तियों का भाव, खुशबू रचने वाले हाथ, अर्थात अगरबत्तियाँ बनाने वाले लोग स्वयं गंदे और बदबूदार वातावरण में रहते हैं, फिर भी वे दुनिया को अपनी अगरबत्तियों से खुशबू महकाते हैं। यही इन पंक्तियों का भाव है। अगला प्रश्न पढ़कर उत्तर देने का प्रयास करेंगे। कवि ने इस कविता में बहुवचन का प्रयोग अधिक किया है, इसका कारण क्या है? जवाब, कवि ने गलियों, नालों, नाखूनों, गंदे हाथ, मोहल्लों जैसे बहुवचन शब्दों का प्रयोग अधिक किया है। इसका कारण दुनिया में दुर्भर और कठोर जीवन बिताने वाले श्रमिक लाखों में, करोड़ों में हैं। यह समझाने के लिए कवि ने बहुवचन शब्दों का प्रयोग अधिक किया है। अब हम अगला प्रश्न पढ़कर उत्तर देने का प्रयास करेंगे। कवि ने हाथों के लिए कौन-कौन से विशेषणों का प्रयोग किया है? जवाब, उभरी नसों वाले हाथ, गंदे नाखूनों वाले हाथ, पीपल के पत्तों से नए हाथ, जूही की डाली के समान खुशबूदार हाथ, गंदे कटे पिटे हाथ, घाव से फटे हाथ, खुशबू रचते हैं हाथ। अब हम योग्यता विस्तार के अंतर्गत पूछा गया प्रश्न पढ़ेंगे। अगरबत्ती बनाना, माचिस बनाना, मोमबत्ती बनाना, लिफाफे बनाना, पापड़ बनाना, मसाले कूटना आदि लघु उद्योगों के विषय में जानकारी एकत्रित कीजिए। प्रिय छात्रों, आप इस प्रश्न का उत्तर गूगल से या बड़ों से पूछकर लिखिए। अब हम व्याकरणांश के अंतर्गत अर्थ के आधार पर वाक्य भेद समझेंगे। वाक्य की परिभाषा, शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं। सार्थक का मतलब है अर्थ रखने वाला, यानी शब्दों का ऐसा समूह जिससे कोई अर्थ निकलता हो वह वाक्य कहलाता है। वाक्य के दो अंग होते हैं, उद्देश्य सब्जेक्ट, विधेय प्रेडिकेट। छात्रों, अब हम उद्देश्य और विधेय के बारे में समझेंगे।
उद्देश्य। वाक्य में जिसके बारे में कुछ बताया जाता है उसे उद्देश्य कहते हैं। जैसे, राम आज क्रिकेट खेलेगा। इस वाक्य में राम उद्देश्य है। विधेय। वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कुछ बताया जाता है उसे वाक्य का विधेय कहते हैं। ऊपर के वाक्य में आज क्रिकेट खेलेगा विधेय है। बच्चों, अब हम उद्देश्य और विधेय के कुछ उदाहरण देखेंगे। सूर्य पूर्व दिशा में उगता है। इस वाक्य में सूर्य उद्देश्य पूर्व दिशा में उगता है विधेय। रजनी का भाई दिनकर इंजीनियर है। इस वाक्य में रजनी का भाई दिनकर उद्देश्य इंजीनियर है विधेय। अयोध्या के राजा दशरथ के चार पुत्र थे। अयोध्या के राजा दशरथ उद्देश्य के चार पुत्र थे विधेय। अब हम वाक्यों का वर्गीकरण देखेंगे। वाक्य दो प्रकार है। पहला, अर्थ के आधार पर वाक्य, दूसरा, रचना के आधार पर वाक्य है। अब हम अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद देखेंगे। अर्थ के आधार पर वाक्य के आठ भेद होते हैं। पहला, विधानवाचक वाक्य, दूसरा, निषेधवाचक वाक्य, तीसरा, प्रश्नवाचक वाक्य, चौथा, संकेतवाचक वाक्य, पांचवा, संदेहवाचक वाक्य, छठवां, इच्छावाचक वाक्य, सातवां, आज्ञावाचक वाक्य, आठवां, विस्मयादिवाचक वाक्य। बच्चों, अब हम विधान वाक्य और निषेध वाक्य का ज्ञान प्राप्त करेंगे। विधानवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में क्रिया के करने या होने का सामान्य कथन हो, उसे विधानवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, आज शनिवार है, मैंने नई पुस्तक खरीदी। दूसरा, निषेधवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में क्रिया के ना होने का कथन हो, उसे निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, मैं कल कार्यालय नहीं गया था, वहां मत जाओ। बच्चों, अब हम प्रश्नवाचक और संकेतवाचक वाक्य के बारे में ज्ञान प्राप्त करेंगे।
प्रश्नवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में कोई प्रश्न पूछा गया हो, उन्हें प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, आप कहाँ जाते हैं? आपका नाम क्या है? संकेतवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर रहने का बोध कराता हो, उन्हें संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, धूप निकलती तो कपड़े सूख जाते, यदि आप कहते तो मैं रुक जाता। प्रिय बच्चों, अब हम संदेशवाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य के बारे में ज्ञान प्राप्त करेंगे। संदेहवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में संदेह या संभावना का बोध हो, उन्हें संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, अब तक राकेश छात्रावास पहुँच गया होगा, शायद अगले महीने विद्यालय खुलेगा। इच्छावाचक वाक्य। जिन वाक्यों में वक्ता की इच्छा, आशा, मनोकामना, आशीर्वाद आदि का वर्णन हो, उन्हें इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, ईश्वर सबके कष्ट दूर करें, नववर्ष की शुभकामनाएँ। प्रिय छात्रों, अब हम आज्ञावाचक वाक्य, विस्मयादि वाचक वाक्य के बारे में ज्ञान प्राप्त करेंगे। आज्ञावाचक वाक्य। जिन वाक्यों में आज्ञा, आदेश, अनुमति या अनुरोध का बोध हो, उन्हें आज्ञावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, इस बात को पूरे ध्यान से पढ़ो, आप यहाँ कुछ दिनों तक रह सकते हैं। विस्मयादि वाचक वाक्य। जिन वाक्यों से हर्ष, शोक आदि के भाव प्रकट हो, उन्हें विस्मयादि वाचक वाक्य कहते हैं। जैसे, वाह, तुमने सबको खुश कर दिया, अरे यह क्या हो गया। बच्चों, अब हम एक सामान्य वाक्य को लेकर आठ प्रकार के वाक्यों में बदलने का विधान देखेंगे। विधानवाचक वाक्य, लड़के आम खाते थे। निषेधवाचक वाक्य, लड़के आम नहीं खाते थे। प्रश्नवाचक वाक्य, क्या लड़के आम खाते थे? संकेतवाचक वाक्य, अगर लड़के आम खाते तो पेट भरता। संदेहवाचक वाक्य, लड़के आम खाते होंगे।
इच्छावाचक वाक्य। मेरी आशा है कि लड़के आम खूब खाएँ। आज्ञावाचक वाक्य, लड़कों आम खाइए। विस्मयादि वाचक वाक्य, वाह, लड़के आम खाते थे। छात्रों, अब मैं आपको कुछ वाक्य दिखाता हूँ, आप वह वाक्य किस प्रकार का वाक्य है बताना होगा। चलिए। छी, यह गली गंदा है। यह किस प्रकार का वाक्य है, सोचिए। अच्छा, विस्मयादि वाचक वाक्य। गाय को मत मारो, सोचकर बताइए। शाबाश, निषेधवाचक वाक्य। तीसरा, आज महेश कहाँ जाएगा? इसे आप आसानी से समझ सकते हैं क्योंकि यह एक प्रश्न है। अब बोलिए। हाँ, प्रश्नवाचक वाक्य। चौथा, शायद कल बरसात होगी। सोचिए। हाँ, संदेहवाचक वाक्य। पांचवा, आप सदा सुखी रहें, इसमें मनोभावना है, तो बताइए। अच्छा, इच्छावाचक वाक्य। छठवा, आज महीधर का जन्मदिन है। यह सामान्य वाक्य जैसा लगता है, तो सोचकर बताइए। शाबाश, विधानवाचक वाक्य। सातवां, मंजूषा तुम अपना ध्यान पढ़ाई पर रखो। इस वाक्य में आज्ञा का भाव है, आप आसानी से बता सकते हैं, सोचिए। शाबाश, आज्ञावाचक वाक्य। आठवां, यदि वर्षा रुकती तो मैं घर जाता। इस वाक्य में एक क्रिया दूसरी क्रिया पर निर्भर है, तो सोचकर बताइए। हाँ, संकेतवाचक वाक्य। बच्चों, अब मैं खुशबू रचते हैं हाथ कविता के संबंध में कुछ प्रश्न पूछूँगा, सोचकर उत्तर देने का प्रयास कीजिए। पहला प्रश्न, कवि का खुशबू रचते हैं हाथ से क्या अभिप्राय है? ऑप्शन ए, अगरबत्ती बनाने वाले हाथ। ऑप्शन बी, गुलदस्ता बनाने वाले हाथ। ऑप्शन सी, मोमबत्ती बनाने वाले हाथ। ऑप्शन डी, पापड़ बनाने वाले हाथ। सोचकर बताइए बच्चों।
शाबाश, ऑप्शन ए अगरबत्ती बनाने वाले हाथ। अगला प्रश्न देखेंगे। दूसरा प्रश्न, अगरबत्ती बनाने वाले कहाँ रहते हैं? ऑप्शन ए बड़ी गली में, ऑप्शन बी सुंदर महल में, ऑप्शन सी बदबू से भरे टोले के अंदर, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। कविता को याद कर उत्तर दीजिए बच्चों। शाबाश, ऑप्शन सी बदबू से भरे टोले के अंदर। अगला प्रश्न पढ़ेंगे। तीसरा प्रश्न, खुशबू रचते हैं हाथ कविता में कैसे कैसे हाथों का उल्लेख हुआ है? ऑप्शन ए उभरी नसों वाले हाथों का, ऑप्शन बी जूही की डाल से खुशबूदार हाथों का, ऑप्शन सी जख्म से फटे हाथों का, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी का। सोचिए। शाबाश, ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी का। अगला प्रश्न पढ़ेंगे। चौथा प्रश्न, पीपल के पत्ते से नए नए हाथ से क्या आशय है? ऑप्शन ए युवतियों के हाथ, ऑप्शन बी बच्चों के हाथ, ऑप्शन सी बूढ़ों के हाथ, ऑप्शन डी लोगों के हाथ। सोचकर बताइए बच्चों। शाबाश, ऑप्शन बी बच्चों के हाथ। अगला प्रश्न पढ़ेंगे। पांचवा प्रश्न, केवड़ा एक प्रकार का क्या है? ऑप्शन ए फूल, ऑप्शन बी फल, ऑप्शन सी दवा, ऑप्शन डी अगरबत्ती। सोचिए छात्रों। शाबाश, ऑप्शन ए फूल है। अगला प्रश्न पढ़ेंगे। इस कविता में कवि ने बहुवचन का प्रयोग अधिक किया, इसका कारण मेहनत करने लोगों की संख्या अधिक होना। यह वाक्य सही है या गलत? सोचकर बताइए। शाबाश, सही है। अगला प्रश्न पढ़ेंगे। मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां बड़े बड़े कारखानों में बनती है। यह वाक्य सही है या गलत? शाबाश, यह वाक्य गलत है। मुल्क की मशहूर अगरबत्तियां बदबू से भरे टोले के अंदर बनती है। अगला प्रश्न पढ़ेंगे। अगरबत्तियों में केवड़ा, गुलाब, रात रानी आदि का सुगंध है। यह वाक्य सही है या गलत? सोचिए। हाँ, सही है। अगला प्रश्न पढ़ेंगे।
खुशबू रचते हैं हाथ। कविता का मुख्य उद्देश्य श्रम का महत्व पहचानना। यह वाक्य सही है या गलत? शाबाश, यह वाक्य सही है। प्रिय छात्रों, अब तक आप बड़े ध्यान से खुशबू रचते हैं हाथ कविता पाठ का सार समझ चुके हैं। आज से हमारे आसपास रहने वाले श्रमिक व मजदूरों को आदर करेंगे, सम समाज का निर्माण करेंगे। धन्यवाद।